बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टार्ट करते हैं katzung के चैप्टर नंबर 13 की पार्ट थ्री की वीडियो को। पार्ट वन की वीडियो में हमने heart failure के इंट्रोडक्शन को और उसमें जो थेराप्यूटिक स्ट्रेटेजी होती है उनको देखा था। तो इसमें ज़्यादातर ड्रग्स बड़े सिंपल थे जो हमने चैप्टर नंबर इलेवन और ट्वेल्व में भी पढ़े हैं, जैसे कि एस इनहिबिटर हो गया, वेसोडायलेटर्स हो गया, बीटा ब्लॉकर्स हो गया। अलबत्ता ये जो डिजिटलिस ग्लाइकोसाइड्स थे इनके बारे में हमें नहीं पता था, इसलिए पार्ट टू की वीडियो में हमने ग्लाइकोसाइड्स को डिटेल से डिस्कस किया, डाइजॉक्सिन वगैरह को हमने पढ़ा, ठीक है। तो अब हमें मोर और लेस सारे जो ड्रग्स यूज़ होते हैं उनके बारे में कुछ ना कुछ पता है। तो अब हम एक कैटेगरी कैटेगराइज करेंगे कि किन किन ड्रग्स को किस तरह से हम heart failure को ट्रीट करने में यूज़ कर रहे होते हैं। तो एक तो बात मैंने आपको पहले पार्ट टू की वीडियो के एंड में बताई थी कि डाइजॉक्सिन जो है वो आयनोट्रॉपिक होता है, यानी कि वो आपके हार्ट को रिक्वेस्ट करता है कि भाई हार्ट आपको ज़रा अच्छा काम करना पड़ेगा, हार्ट को मोटिवेट करता है कि वो ज़्यादा अच्छी कॉन्ट्रैक्शन करे आयंस को आगे पीछे करके, ठीक है, यानी कि मसल लेवल पे कार्डियक मसल के अंदर काम करके अपने बात मनवा रहा होता है। अच्छा, अब जब हमने थेराप्यूटिक स्ट्रेटजीज पढ़नी है उसके लिए आपको पार्ट वन की वीडियो में जो हमने कहा था ना, जो हमारे थेराप्यूटिक गोल्स होते हैं उसके बारे में कुछ ना कुछ आइडिया होना चाहिए। हमने कहा था जी जब हार्ट आपका काम ख़राब करता है, यानी कि हार्ट बॉडी की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं कर रहा होता, तो बॉडी कंपनसेटरी रिस्पॉन्सेज एक्टिवेट करती है और कंपनसेटरी रिस्पॉन्सेज में वो हार्ट से ज़बरदस्ती काम करवाती है। इस ज़बरदस्ती के चक्करों में बेचारा heart in the long run आहिस्ता आहिस्ता वीक होता चला जाएगा, क्योंकि हार्ट के अंदर रीमॉडलिंग वगैरह होती है, वो साइज़ में बड़ा होता चला जाएगा, आहिस्ता आहिस्ता मसल बड़े हो फूल जाएंगे, उसके अंदर ब्लड के वॉल्यूम की जगह कम रह जाएगी और इस तरह के बहुत सारे मसाइल बनते चले जाते हैं। तो इन the long run हमने ये करना होता, शॉर्ट रन में तो हमने ये करना है कि भाई सबसे पहले तो बॉडी की ब्लड रिक्वायरमेंट को पूरा किया जाए, चाहे उसके लिए हार्ट को रिक्वेस्ट करनी पड़े, ज़बरदस्ती करना पड़े, जो मर्जी करना पड़े। और अगर वो रिक्वायरमेंट पूरी हो रही है तो फिर दूसरा काम यह है कि हार्ट को डिटोरिएट होने से बचाया जाए, वो जो कंपनसेटरी रिस्पॉन्सेज है जिसमें हम हार्ट को ज़बरदस्ती काम कर रहे हैं उनको रोका जाए। हार्ट पे प्री लोड बहुत बढ़ रहा था उसको कम किया जाए, आफ्टर लोड जो था उसको कम किया जाए, हार्ट रेट को कम किया जाए, इस तरह सारी चीज़ों को हम लोग नॉर्मलाइज करते थे, ठीक है जी। तो अब आपके गुडमैन गिलमैन के अंदर उन्होंने गोल्स मुख्तलिफ डिस्कस किए हुए हैं, ये देखिएगा, ये हमने लिख लिए गोल्स हमारे पास। सबसे पहले आपको पता है जब हार्ट कम ब्लड पंप करता है तो हमारा बेरो रिसेप्टर रिफ्लेक्स की वजह से सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। जब सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है वो वेजो कंस्ट्रिक्शन करवा देता है। वेजो कंस्ट्रिक्शन की वजह से अब ये आपके पास हार्ट है ना, हार्ट से आगे ब्लड ने जाना है, तो आगे वाली ब्लड वेसल ये जो एओर्टा वगैरह ये भी कंस्ट्रिक्ट हो जाएगा, तो आफ्टर लोड बढ़ गया, हार्ट बेचारे को बड़ी जान मारनी पड़ेगी इसके अंदर ब्लड पंप करने के लिए। इसी तरह से जब आपकी वेन्स कंस्ट्रिक्ट करेंगी तो सारा ब्लड जो है वेन में से हार्ट में आ जाएगा, हार्ट बेचारा बहुत भर जाएगा, वो इतना फूल जाएगा, उसके लिए कॉन्ट्रैक्ट करना मुश्किल है, यानी कि प्री लोड भी बढ़ गया, ठीक है, सारे मुश्किल। तो इनिशियली क्या हो रहा है जी, आपके पास सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम आपके पास काम कर रहा है। हम चाहते हैं इस सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को थोड़ा सा रोकें कि यार तुम खुदा का वास्ता है, हार्ट के साथ इतनी जोर ज़बरदस्ती ना करो। तो गोल वन होता है आपके पास न्यूरो हार्मोनल मॉड्यूलेशन, ठीक है।
उसके अलावा आपका जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है वो रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम को भी एक्टिवेट करता है। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम हमेशा रेनिन के रिलीज को इंक्रीज करता है, खासतौर पे बीटा ब्लॉकर्स। ओके ओके बात यहाँ तो बातें बड़ी सिंपल सी हैं। अच्छा, जो ड्रग्स है ना उनके बड़े इंटरमिंगल्ड से फंक्शंस होंगे, यानी आप देखोगे यार एक ही ड्रग है वो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम पे भी एक्ट कर रहा है, ज़ाहिर है सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम पे एक्ट करेगा तो उससे प्री लोड भी इफेक्ट होगा, उससे आफ्टर लोड भी इफेक्ट होगा, सारी चीज़ें इफेक्ट तो होंगी, लेकिन हम जो ड्रग्स के डायरेक्ट इफेक्ट्स हैं ना उनको मेनली डिस्कस कर रहे होंगे। तो डायरेक्टली सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को कौन रोकता है? नंबर एक, बीटा ब्लॉकर्स। बीटा ब्लॉकर्स तो मतलब नाम से जाहिर है ना, बीटा, बीटा जो रिसेप्टर्स होते हैं आपके उनका काम उनको रोकेगा, तो ये तो का-, काम ठीक हो गया। और दूसरा मैंने आपको बताया कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम चूँकि रेनिन एंजियोटेंसिन को रिलीज़ करवा रहा होता है, तो ये एस इनहिबिटर्स हो गए या एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स हो गए, ये आपके पास एंजियोटेंसिन टू को काम नहीं करने देते। तो ये हमारे न्यूरो हार्मोनल मॉड्यूलेशन में रोल प्ले कर रहे हैं ड्रग्स। सही होगी बात। एक गोल हो गया हमारा। फिर दूसरा गोल हमारा ये भी होता है कि जो प्री लोड है उसको कम किया जाए। प्री लोड का मतलब है जो हार्ट को फालतू भरा जाता है उसको कम किया जाए। हार्ट फालतू भरा जाता है तो पहली तो बात यह है ब्लड वॉल्यूम कम करेंगे तो जाहिर बात है हार्ट कम भरा जाएगा, तो इसमें सबसे ज़्यादा इफेक्ट तो आ जाएगा आपके पास डायूरेटिक्स, वो ड्रग्स जो कि यूरिन आउटपुट को इंक्रीज करते हैं और थोड़ा सा ब्लड वॉल्यूम कम करते हैं। तो उसमें हमारे पास लूप डायूरेटिक्स भी आ जाएंगे, जिसमें एग्जांपल है फ्यूरोसेमाइड। थायाजाइड डायूरेटिक्स भी आ जाएंगे, जिसमें एग्जांपल है क्लोरोथाया, इस तरह का नाम है यार, ज़हन से निकल गया। और फिर तीसरी एग्जांपल आती है हमारे पास पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक्स। ये हमने चैप्टर इलेवन और ट्वेल्व में नहीं पढ़े, अलबत्ता फिजियोलॉजी में पढ़े हुए हमने। इसमें स्पायरोनोलैक्टोन और एपिलिरिनोन आता है हमारे पास। ओके ओके बात। तो तीन तरह के तो आपके पास सिंपली डायूरेटिक्स ही हो गए ना। लो ये भी डायूरेटिक, ये कौन सा है? Natriuretic peptide. Atrial natriuretic peptide भी होते हैं और ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड भी होते हैं। अब ये क्या होता है बेसिकली, जब आपका एट्रियम हार्ट का देखता है ना कि यार बहुत ज़्यादा ही कुछ ब्लड आ रहा है, तो हार्ट, हार्ट की जो वॉल्स हैं वो थोड़ी स्ट्रेच होती हैं और स्ट्रेच होने के नतीजे में वो रिलीज़ करती हैं एट्रियल नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड। और ये एट्रियल नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड भी नेट्रीयूरेसिस करवाता है, यानी कि डायूरेसिस करवाता है। नेट डायूरेसिस का मेन मतलब होता है वाटर को निकालना और नेट्रीयूरेसिस का मतलब होता है सोडियम को निकालना। ज़ाहिर है जब सोडियम निकलता है तो वाटर भी तो निकलता ही है ना यार। अच्छा, अब जब हार्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो रहा है तो एट्रियल नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड बनेगा ताकि सोडियम को बॉडी से निकाला जाए। जब सोडियम निकाला जाए तो वाटर को भी निकाला जाए और हार्ट इतना ज़्यादा ना फूले, इतनी फीलिंग ना हो। ओके ओके बात। और last but not the least, ACE inhibitors, A R Bs, वो भी यहाँ पे यूज़ किए जाते हैं। क्यों यूज़ किए जाते हैं? क्योंकि उनका तो हमेशा काम आपको पता है यही होता है कि वो एंजियोटेंसिन के काम को रोकते हैं। ये सारे एंजियोटेंसिन ब्लॉकर हैं। एस इनहिबिटर्स एंजियोटेंसिन वन को एंजियोटेंसिन टू में कन्वर्ट नहीं होने देते और angiotensin receptor blocker angiotensin two को उनके रिसेप्टर पे लगने नहीं देते। ऑल राइट जी, आ, तीसरा गोल आता है आपके पास आफ्टर लोड रिडक्शन। सिमिलर सी बातें यार बड़ी। आफ्टर लोड रिडक्शन का मतलब यह है कि ये जो हार्ट को मुश्किल का सामना करना पड़ा था आगे ब्लड पंप करने के लिए, उसको हमने कम करना है। तो आफ्टर लोड रिडक्शन के लिए कोई वेजोडायलेटर जैसे हाइड्रोलाजीन एक बड़ा ज़बरदस्त वेजोडायलेटर है, मतलब आर्टरियोल्स को डायलेट करता है खासतौर पे, तो हाइड्रोलाजीन यूज़ करेंगे। एस इनहिबिटर तो यूज़ करेंगे करेंगे क्योंकि एस इनहिबिटर से जो एंजियोटेंसिन टू बनती है वो वेजो कंस्ट्रिक्शन भी करवाती है, ठीक है। तो एस इनहिबिटर देंगे तो वेजोडायलेशन होगी, वेजोडायलेशन होगी तो प्रीलोड भी कम होगा, वेजोडायलेशन होगी तो आफ्टर लोड भी कम होगा, ये सिंपल सी बात है। ओके हो गया जी। और वेजोडायलेशन होगी तो न्यूरो हार्मोनल सिस्टम भी थोड़ा स्लो हो जाएगा, जाहिर बात है आपका वो जो बैरोरिसेप्टर रिफ्लेक्स है उसको हम कहेंगे यार देखो इतना बुरे हालात नहीं है, तुम थोड़ा नॉर्मलाइज हो जाओ। तो ये गोल थ्री हो गया हमारे पास। न्यूरो हार्मोनल मॉडुलेशन को रोकना, प्रीलोड को रोकना, आफ्टर लोड को रोकना, ये सारी वो बातें हैं जो सारे आपके हार्ट से ज़बरदस्ती काम करवाते हैं। हम इन सबको कह रहे हैं यार ज़बरदस्ती काम ना करवाओ। अब चौथा गोल आता है जिसमें हम हार्ट से रिक्वेस्ट करते हैं कि यार तुम भी थोड़ी हिम्मत करो भाई, तुम प्लीज़ रिमॉडलिंग ना करो लेकिन थोड़ी हिम्मत करो, वो है इंक्रीज कार्डियक कॉन्ट्रैक्टिलिटी। इसमें यूज़ होते हैं हमारे पास आयनोट्रॉपिक्स, और आयनोट्रॉपिक मैंने आपको बताया था लास्ट पार्ट की वीडियो में तीन होते हैं, digoxin, beta agonist, PDE inhibitors यानी कि फॉस्फोडाइएस्टरेज इनहिबिटर्स। तीनों का मैकेनिज्म एक्शन मैं डिस्कस करता हूँ आपके साथ। बेसिकली तीनों का काम कैल्शियम को इंक्रीज करके कॉन्ट्रैक्टिलिटी को बढ़ाना ही है। किस तरह से इन तीनों को आयनोट्रॉपिक्स कहते हैं जी। आमतौर पे आयनोट्रॉपिक्स में मुराद डाइजॉक्सिन ही होते हैं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ ये बाकी दोनों भी आयनोट्रॉपिक्स ही हैं। ये दोनों कार्डियक कॉन्ट्रैक्टिलिटी को इंक्रीज करते हैं, ठीक है, याद रखना तीन आयनोट्रॉपिक्स होते हैं। अब ये किस किस तरह से काम कर रहे हैं। डाइजॉक्सिन का काम होता है सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप को इनहिबिट करना, उससे सेल के अंदर सोडियम बढ़ जाएगी, सोडियम बढ़ जाएगी तो ये जो sodium potassium sorry sodium calcium exchanger है वो इनहिबिट होगा, क्योंकि सोडियम पहले ही अंदर बहुत ज़्यादा है। जब वो इनहिबिट होगा तो कैल्शियम निकल नहीं पाएगा, जब कैल्शियम निकल नहीं पाएगा तो अंदर कैल्शियम की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी, as a result contractility increase कर गई। पहला ड्रग डाइजॉक्सिन तो मैंने साबित कर दिया। दूसरा ड्रग देखो जी, आपके यहाँ पे सेल के अंदर ही, ये सेल के अंदर मैंने ड्रॉ किया हुआ है, एटीपी से बन रही होती है साइक्लिक एएमपी, और इस प्रोसेस को करवा रहा होता है आपके पास गुआनालाइल साइक्लेज, ठीक होगी बात। अब डोब्यूटामीन या डोपामीन यानी कि जो आपके बीटा एगोनिस्ट हैं वो गुआनालाइल साइक्लेज को एक्टिवेट करते हैं। जब वो गुआनालाइल साइक्लेज को एक्टिवेट करेंगे तो आपका ये जो एटीपी है ये कन्वर्ट होगा साइक्लिक एएमपी में, सही होगी बात। और साइक्लिक एएमपी हमेशा स्टिमुलेट करता है आपके कैल्शियम की एंट्री को। ये देख रहे हो ये वाला चैनल जो है जिसमें कैल्शियम की एंट्री हो रही है, सही होगी बात। इस कैल्शियम की एंट्री को स्टिमुलेट करता है आपका साइक्लिक एएमपी। तो जब भी ज़्यादा साइक्लिक एएमपी होगा तब ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन होगी। ये वाली बात हमने खास तौर पर डिस्कस की थी जब चैप्टर नंबर ट्वेल्व में हमने निट्रिक ऑक्साइड का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन डिस्कस किया था, ये याद है आपको? साइक्लिक एएमपी बन रहा था, साइक्लिक एएमपी कॉन्ट्रैक्शन कॉज करवा रहा था, सही होगी बात। डायरेक्टली भी कॉन्ट्रैक्शन कॉज करवाता है मायोसिन लाइट काइनेज को इनहिबिट करके, और मैंने आपको बता दिया कि कैल्शियम की एंट्री भी बढ़ाता है। ओके हो गया जी।
तो अब हाँ जी, कैल्शियम की एंट्री को बढ़ा दिया, तो ये भी आपके पास बीटा एगोनिस्ट भी, इसका मतलब है कि आइनोट्रोपिक रोल प्ले करते हैं, ये भी हार्ट से रिक्वेस्ट करते हैं यार भाई तुम थोड़ी हिम्मत करो, तुम थोड़ी कॉन्ट्रैक्टिलिटी को इंक्रीज करो। अच्छा, ये साइक्लिक एएमपी फिर टूट जाता है इनटू सिंपल एएमपी। कैसे टूटता है? फॉस्फोडाइस्टरेज से। अब अगर हम फॉस्फोडाइएस्टरेज इनहिबिटर दे देंगे तो साइक्लिक एएमपी टूट नहीं सकेगा, तो इसके नतीजे में भी साइक्लिक एएमपी ज़्यादा होगी और साइक्लिक एएमपी ज़्यादा होगी तो कॉन्ट्रैक्शन ज़्यादा होगी। तो तीन आपके पास आइनोट्रॉपिक्स होते हैं जो कि कार्डियक कॉन्ट्रैक्टिलिटी को इंक्रीज करते हैं। कौन कौन से तीन आइनोट्रॉपिक्स हो गए आपके पास? Digoxin, beta agonist, phosphodiesterase inhibitors. सही की बात, तो ये वाला गोल भी आपका हो गया। पांचवा गोल होता है आपके पास हार्ट रेट रिडक्शन। हम कहते हैं कि हार्ट रेट को भी कम रखा जाए, इसमें आएगा इवाब्रिडीन जो कि खास तौर पे फनी चैनल्स को इनहिबिट करता है। चैप्टर नंबर 14 में इसको हम बड़े अच्छे से पढ़ेंगे। ओके हो गया जी। ये पांच गोल जो ना ये गुडमैन गिलमैन में ऐसे लिखे हुए थे। छठा गोल जो मैंने एक और जगह से देखा है, ये होता है आपके पास डिक्रीजिंग कार्डियक रीमॉडलिंग। अब बेसिकली जो एंजियोटेंसिन होती है, याद रखो ये जो एंजियोटेंसिन होती है ना, ये कार्डियक रीमॉडलिंग में रोल प्ले करती है। तो सारे वो ड्रग्स जो एंजियोटेंसिन को रोकते थे वो सारे कार्डियक रीमॉडलिंग को रोकते हैं, वो सारे सर्वाइवल को इंक्रीज करते हैं। ठीक, एंजियोटेंसिन टू को बनने से कौन रोक रहा था? एस इनहिबिटर्स। तो ये आ गया एस इनहिबिटर्स। एंजियोटेंसिन टू बन भी जाए तो भी उसको रिसेप्टर, उसके रिसेप्टर्स को कौन ब्लॉक करता था? एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स, तो यानी कि ए आर बीज। सही होगी बात। अच्छा, एंजियोटेंसिन का एंटागोनिस्ट कौन है? स्पायरोनोलैक्टोन और एपिलिरिनॉन। ठीक है, ये एंजियोटेंसिन के एंटागोनिस्ट होते हैं। हमने भी इसको पहले डायूरेटिक्स में पढ़ा हुआ है कि डायूरेटिक इसी तरह से होते हैं कि ये एंजियोटेंसिन एंटागोनिस्ट होते हैं। ओके ओके बात, क्योंकि ज़ाहिर बात है एंजियोटेंसिन का काम होता है रीअब्जॉर्प्शन को बढ़ाना, ये एंजियोटेंसिन के एंटागोनिस्ट होंगे तो रीअब्जॉर्प्शन नहीं बढ़ सकेगी, इसलिए इसको डायूरेटिक कहते हैं। और फिर मैंने आपको बताया था कि बीटा नर्वस सिस्टम जो होता है वो रेनिन के रिलीज को बढ़ाता है, तो इसका मतलब है जब हम बीटा ब्लॉकर्स देंगे तो उससे रेनिन नहीं बनेगा, रेनिन नहीं बनेगा तो एंजियोटेंसिन नहीं बनेगा। ओके ओके बात। ये सारे आपके पास कार्डियक रीमॉडलिंग को रोकते हैं, यानी कि ये सारे आपके पास लाइफ ज़्यादा लंबी करते हैं, प्रोलॉन्ग करते हैं सर्वाइवल को। अब अगर सवाल आ जाए आपको which of the following diuretic increases the survival, ठीक है, कैप्टन की वीडियो के मुताबिक उसका आंसर होगा आपके पास स्पायरोनोलैक्टोन और एपिलिरेनॉन। सोर्स इसलिए बता दिया कि ये कैटजम वगैरह में नहीं लिखा हुआ, बहरहाल मैंने आपको बता दिया। इसको डिस्कस कर लिया, इसके बाद हम इस टेबल को डिस्कस करते हैं, उसके बाद हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इनफैक्ट फिर मतलब पीछे रह कुछ नहीं जाएगा यार इंशाल्लाह। सबसे पहले देखिएगा जी कार्डियक कॉन्ट्रैक्टिलिटी को तीन चीज़ें इंक्रीज कर रही हैं। तीनों जो मैंने आपको आइनोट्रोपिक बताया ना वो सोडियम पोटेशियम एटीपेज इनहिबिटर्स यानी कि digoxin increase cardiac contractility, beta agonist increase cardiac contractility, phosphodiesterase inhibitors increase cardiac contractility. Okay okay बात, तीन आइनोट्रोपिक और कहीं आपको इंक्रीज कार्डियक कॉन्ट्रैक्टिलिटी नहीं मिलेगा।
ये तो बात क्लियर हो गई। अच्छा जी, मैंने आपको कहा था कि जो जो एंजियोटेंसिन को इनहिबिट करेंगे वो आपकी रीमॉडलिंग को रोकते हैं। तो ये देखो ए एस इनहिबिटर्स रीमॉडलिंग को रोकते हैं, ए आर बीज रीमॉडलिंग को रोकते हैं, बीटा एड्रीनोरिसेप्टर एंटागोनिस्ट रीमॉडलिंग को रोकते हैं। स्पाइरोनोलैक्टोन भी रीमॉडलिंग को रोकता है, वो यहाँ पर उन्होंने इतनी डिटेल से डिस्कस नहीं किया, वो सारा उन्होंने एक ही खाते में डाला हुआ है, तींगड़ा पिंगड़ा किया हुआ काम। लेकिन वैसे अगर अलग स्पाइरोनोलैक्टोन की कैटेगरी होती तो स्पाइरोनोलैक्टोन भी रीमॉडलिंग को रोकता है। ओके की बात। उसके अलावा इसमें कोई ऐसी खास बातें हैं नहीं, उन्होंने बताया हुआ कौन से क्रोनिक फेलियर में यूज़ हो रहे हैं, कौन से आपके पास इसमें एक्यूट फेलियर में यूज़ हो रहे हैं। अच्छा, अमूमन जो आइनोट्रॉपिक्स है ना, जो हमने पढ़े थे आइनोट्रॉपिक्स, बीटा एगोनिस्ट हो गई है, ये यूज़ किए जाते हैं एक्यूट काम में, क्योंकि देखो एक्यूट में ऐसा होता है कि हम हार्ट से रिक्वेस्ट करते हैं कि यार प्लीज़ आप ना थोड़ी सी मदद करो, और ख़ास तौर पे आपको कॉन्ट्रैक्शन करने की ज़रूरत है, और ख़ास तौर पे सिस्टोलिक फेलियर्स में, डायस्टोलिक फेलियर्स में नहीं, सिस्टोलिक heart failure में, क्योंकि इनका काम ही सिस्टोल को स्ट्रॉन्ग करना होता है। तो आपको याद है ना हमने फेलियर के दो टाइप्स पढ़ी थी, सिस्टोलिक फेलियर और डायस्टोलिक फेलियर। तो सिस्टोलिक फेलियर्स में आपने आइनोट्रॉपिक्स देने हैं, डायस्टोलिक में नहीं देने। डाइजॉक्सिन के बारे में भी लिखते हैं कि भाई सिस्टोलिक फेलियर में डाइजॉक्सिन को देना है आपने। ओके ओके बात ये तो बात सिंपल होगी। अब आप देख सकते हैं कि ये जो बीटा एगोनिस्ट होंगे और ये वाले दोनों, ये दोनों ही आपके पास उसमें आते हैं, एक्यूट heart failure में आते हैं। अलबत्ता डाइजॉक्सिन जो है वो क्रोनिक heart failure में आता है। ओके हो गया। अब हम अपनी वीडियो को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, other drugs use in heart failure, सबसे पहले आते हैं हमारे पास diuretics. Diuretics first line therapy होती है। सिस्टोलिक heart failure के लिए भी फर्स्ट लाइन डायूरेटिक है, डायास्टोलिक heart failure के लिए भी फर्स्ट लाइन डायूरेटिक है, एक्यूट heart failure के लिए भी फर्स्ट लाइन डायूरेटिक है, और क्रोनिक heart failure के लिए भी फर्स्ट लाइन डायूरेटिक है। हाइपरटेंशन को ट्रीट करने के लिए भी फर्स्ट लाइन डायूरेटिक होती है। बेहतरीन यार, डायूरेटिक्स तो बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। डायूरेटिक्स में आपके पास लूप डायूरेटिक्स होते हैं जैसे कि फ्यूरोसेमाइड, और थायाजाइड डायूरेटिक्स होते हैं जैसे कि हाइड्रोक्लोरोथायाजाइड। इनमें से प्रेफर कौन सा कर रहे होते हैं हम? फ्यूरोसेमाइड। फ्यूरोसेमाइड ज़्यादा सीवियर कंडीशन में काम आता है, ज़्यादा मतलब पल्मोनरी कंजेशन वगैरह होना शुरू हो गया है, बहुत ज़्यादा एडिमा होना शुरू हो गया है, तो उस सूरत में बड़ा ज़बरदस्त होगा। <clears throat> इमीडिएट रिडक्शन करवाता है। पहले हमने पढ़ा था कि हाइपरटेंसिव इमरजेंसी में भी यूज़ होता है, तो ये बड़ा मतलब प्रेफर किया जाता है फ्यूरोसेमाइड थायाजाइड डायूरेटिक्स पे। उसके अलावा पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक्स होते हैं जिसमें मैंने आपको बताया स्पायरोनोलैक्टोन और एपिलेरेनोन, ये एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट डायूरेटिक्स होते हैं। मैंने बताया था ना आपको एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट होते हैं, इसलिए मैंने कहा था ये कार्डियक रीमॉडलिंग को रोकते हैं। ठीक हो गई बात, तो ये भी हो गया। अच्छा, उसके अलावा एक और डायूरेटिक बताया उन्होंने, S G L T two inhibitors. ये बेसिकली जो आपके ग्लूकोज और सोडियम के, ये बेसिकली आपके जो होती है ना नेफ्रॉन, उसके अंदर ग्लूकोज और सोडियम की रीअब्जॉर्प्शन करवा रहे होते हैं। सही, ये वो आपने एक्टिव ट्रांसपोर्ट की एक टाइप पढ़ी हुई थी ना, जिसको को ट्रांसपोर्ट कहते हैं, कि एक कंसंट्रेशन ग्रेडियंट को यूज़ करके दूसरे पे जाते हैं। तो इसमें बेसिकली यही चक्कर चल रहा होता है कि सोडियम के कंसंट्रेशन ग्रेडियंट को यूज़ करके ग्लूकोज भी रीअब्जॉर्ब होता है। तो S G L T two होते हैं वो सोडियम को भी रीअब्जॉर्ब करवा रहे होते हैं, ग्लूकोज को भी रीअब्जॉर्ब करवाते होते हैं। अगर हमने इनको इनहिबिट कर दिया तो सोडियम और ग्लूकोज दोनों रीअब्जॉर्ब नहीं होंगे। सोडियम रीअब्जॉर्ब ना होने की वजह से क्या होगा, वाटर लॉस होगा, ब्लड वॉल्यूम कम होगा, अच्छी बात है। और ग्लूकोज रीअब्जॉर्ब ना होने की वजह से डायबिटीज़ ट्रीट हो जाएगा। कैसा फिर? तो इसलिए हम कहते हैं जो S G L T two inhibitor होते हैं ये टाइप टू डायबिटीज़ में भी यूज़ किए जाते हैं। इसी तरह से रिस्क ऑफ कार्डियोवैस्कुलर डेथ हो तो उसमें भी यूज़ किए जाते हैं। हॉस्पिटल पेशेंट बड़े अच्छे इनका काम है। ड्रग का नाम क्या है इसमें? इम्पाग्लिफ्लोजिन, इम्पाग्लिफ्लोजिन, एम्पाग्लिफ्लोजिन। यार याद कर ही रहोगे, बाकी तो नाम पहले से पढ़े पढ़े हुए हैं आपने, ये स्पायरोनोलैक्टोन, एपिलिरिनोन, फेरोसेमाइड, थोड़ा सा नाम याद करने वाला है तो कर लोगे ना इंशाल्लाह, है ना? टेंशन तो नहीं लेनी चाहिए मुझे। अच्छा ऑल राइट, आगे आते हैं जी। एंजियोटेंसिन एंटागोनिस्ट, एस इनहिबिटर आ जाएंगे इसमें, ए आर बी आ जाएंगे। सिंपल हो गई बात। वो कह रहे हैं कि अब आहिस्ता आहिस्ता हमने क्रोनिक heart failure के लिए डायूरेटिक्स को भी फर्स्ट लाइन मानते हैं और हमने साथ साथ एस इनहिबिटर्स या कह लो एंजियोटेंसिन एंटागोनिस्ट को भी फर्स्ट लाइन मानना शुरू कर दिया है। सही होगी बात, इसमें कोई ऐसी मुश्किल चीज़ तो है नहीं। इनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन आपको पता है, एंजियोटेंसिन को इनहिबिट करना, जिससे वो वेसोडाइलेशन वगैरह होगी, ये सारा कुछ होगा। एग्जाम्पल ए आर बीज में लोसार्टन और एस इनहिबिटर्स में कैप्टोप्रिल, पहले भी हम डिस्कस कर चुके हुए हैं। अब आते हैं हमारे पास बीटा वन एड्रीनोरिसेप्टर एगोनिस्ट, एगोनिस्ट, ठीक होगी बात। ये कौन से थे? आयनोट्रॉपिक, याद है ये मैंने बताया था, डोपामीन, डोब्यूटामीन, ग्वानाइल साइक्लेज को एक्टिवेट करते हैं, जैसे साइक्लिक एएमपी बनती है, साइक्लिक एएमपी कार्डियक कॉन्ट्रैक्टिलिटी को इंक्रीज करती है, याद है ना? तो वही यहाँ पे नाम डिस्कस कर रहे हैं, वो भी डोब्यूटामीन और डोपामीन, ये भी यूज़ करते हैं एक्यूट फेलियर में। मैंने आपको ये भी कहा था कि जो आयनोट्रॉपिक होते हैं वो अक्सर एक्यूट फेलियर में यूज़ करते हैं और इनको क्रोनिक फेलियर में यूज़ नहीं करते। इनको क्रोनिक फेलियर में ना यूज़ करने की एक वजह टॉलरेंस भी है। जब हम इनको काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते रहते हैं ना तो हार्ट इसके खिलाफ टॉलरेंस डेवलप कर लेता है। टेकीफाइसिस वगैरह भी कहते हैं जिसमें हाई डोज देने की वजह से इफेक्ट खत्म हो जाता है, तो हार्ट चूँकि टॉलरेंस डेवलप कर लेता है, इसलिए हम कहते हैं कि भाई क्रोनिक जब प्रॉब्लम हो तो उसमें बीटा एगोनिस्ट काम के नहीं है। लो जी यहाँ पे काम होगा तींगड़ा पींगड़ा। अगला ड्रग आ गया आपके पास बीटा एड्रीनोरिसेप्टर एंटागोनिस्ट। हम heart failure के लिए एगोनिस्ट भी देते हैं, एंटागोनिस्ट भी देते हैं, ये क्या बात हुई? देखो जी, एगोनिस्ट हम देते हैं जब एक्यूट प्रॉब्लम बना हुआ हो, हम हार्ट से रिक्वेस्ट करते हैं भाई प्लीज़ थोड़ा सा ना मेहनत कर लो यार, थोड़ी सी इस वक्त बॉडी को बचाने की ज़रूरत है, आपको हम बचाएंगे लेकिन अभी इस वक्त थोड़ी सी मेहनत कर लो, उसके लिए हम देते हैं बीटा एड्रीनोरिसेप्टर एगोनिस्ट। और अंटागोनिस्ट हम तब देते हैं जब लॉन्ग टर्म काम चल रहा है, बड़ी देर से काम चल रहा है, हार्ट बेचारा बहुत मुश्किलात का सामना कर रहा है और बॉडी ज़बरदस्ती हार्ट से ब्लड पंप करवाती है, तो फिर हम कहते हैं कि यार देखो हार्ट को थोड़ा सा रिलैक्स करना चाहिए और हम कहते हैं हार्ट भाई आप थोड़े से रिलैक्स हो जाओ, सही। लेकिन बड़ा नैरो लाइन है ये, अगर ज़्यादा दे दिया एंटागोनिस्ट तो यही ना हो कि हार्ट रोकी जाए, सही होगी ना बात। अब कौन से आते हैं आपके पास? Beta blockers, carvedilol, labetalol, beta one selective blockers है खासतौर पे। अच्छा जी, slow progression of chronic failure जो होता है उसको सारी बातें ये रोकेंगे, और मैंने आपको ये भी, हाँ बस इतना बात ही है मेरे को, स्लो प्रोग्रेशन जो होगा उसको ये रोकेंगे।
और ये क्रोनिक फेलियर में यूज़ करने हैं, एक्यूट फेलियर में इनको बिल्कुल भी यूज़ ना करना, ना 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 बिल्कुल भी यूज़ ना करना। ये लिखा है beta blocker are of no value in acute failure. Okay okay बात। अच्छा जी, नेबिवोलोल एक ऐसा बीटा ब्लॉकर है जो कि निट्रिक ऑक्साइड के जरिए, mark my words, nitric oxide के जरिए वेसोडाइलेशन भी कॉज करवाता है। तो ये ज़ाहिर बात है, पहले हम हाइपरटेंशन के चैप्टर में इसको पढ़ चुके हुए हैं, तो वो कह रहे हैं कार्डियक फेलियर के लिए भी अभी हम हिसाब किताब लगा रहे हैं कि इसको भी यूज़ किया करें। नेक्स्ट आता है फॉस्फोडाइस्ट्रेज इनहिबिटर्स। <clears throat> बता दूँ आपको, पहले चुका हूँ कि ये फॉस्फोडाइस्ट्रेज इनहिबिटर क्या काम करती हैं। ये भी एक आयनोट्रॉपिक होते हैं, तो इसलिए ये भी एक्यूट कंडीशन में यूज़ होंगे, क्रोनिक कंडीशन में इनको भी आपने नहीं यूज़ करना। क्रोनिक कंडीशन में आमतौर पे हम वो ड्रग्स यूज़ नहीं करते जिनमें हार्ट को ज़्यादा ज़बरदस्ती करनी पड़े, क्योंकि क्रोनिकली तो ज़ाहिर बात है वो हार्ट की रीमॉडलिंग कॉज करेगा ना, हार्ट बेचारा कमज़ोर होगा। अच्छा, फॉस्फोडाइस्ट्रेज इनहिबिटर पहले आपको सारा कुछ बता तो चुका हुआ हूँ मैं, पहले भी हमने यहाँ पे डिस्कस किया था फॉस्फोडाइस्ट्रेज इनहिबिटर, याद करो अगर आप यहाँ पे ये देखो फॉस्फोडाइस्ट्रेज इनहिबिटर, यहाँ पे हमने कहा था सिल्डेनाफिल होता है जो कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन के लिए यूज होता है, ठीक है, लेकिन कार्डियक फेलियर के लिए सिल्डेनाफिल ना दे देना। कार्डियक फेलियर के लिए दो और नाम याद करने हैं आपने, एक एपिलिनॉन सॉरी मिलिरिनॉन है, दूसरा थियोफाइलिन है। थियोफाइलिन भी नहीं याद होता तो सिर्फ मिलिरिनॉन याद कर लो, ठीक है। थियोफाइलिन को क्यों कह रहे हैं कि माजी में हम इस्तेमाल किया करते थे एक्यूट फेलियर के लिए। इसका मैकेनिज्म एक्शन मैं आपको बता चुका हूँ, साइक्लिक एएमपी को बढ़ाता है, दगड़ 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 काम करता है, वेसोडाइलेशन कॉज करेगा। इसको भी क्रोनिक कंडीशन में यूज़ नहीं करना, आयनोट्रॉपिक है, क्रोनिक कंडीशन में यूज़ नहीं करते, ये बातें मैं आपसे पहले डिस्कस कर चुका हूँ। अब आते हैं वेसोडाइलेटर्स पे। वेसोडाइलेटर्स तो ज़ाहिर सी बात है प्री लोड को भी कम करेंगे, आफ्टर लोड को भी कम करेंगे। वेसोडाइलेटर्स हैं तो वो हार्ट की ब्लड सप्लाई को भी अच्छा करेंगे, बहुत अच्छे अच्छे काम करते हैं ना। निट्रोप्रोसाइड और निट्रोग्लिसरीन दो वेसोडाइलेटर्स हैं, ये हम पहले चैप्टर में पढ़ चुके हुए हैं। पिछले चैप्टर में मेन ड्रग ही नाइट्रेट्स था, याद है ना, उसमें निट्रोग्लिसरीन थी जो हमने कहा था निट्रो ये नाइट्रेट्स, नाइट्रेट्स भी निट्रिक ऑक्साइड को प्रोड्यूस करवा रहे थे और निट्रिक ऑक्साइड के थ्रू वेसोडाइलेशन करवाते थे। ओके ओके बात। इसी तरह जो निट्रोप्साइड था वो उससे भी पहले पढ़ा था हमने, ये यहाँ पे ये देखिए निट्रोप्साइड, ये भी हमने कहा था खुद कन्वर्ट हो जाता है निट्रिक ऑक्साइड में और वेसोडाइलेशन कॉज करवाता है। सही की बात। तो निट्रोप्साइड भी वेसोडाइलेशन कॉज करवा रहा है, निट्रोग्लिसरीन भी वेसोडाइलेशन कॉज करवा रहा है। जब वेसोडाइलेशन होगी तो प्री लोड भी कम होगा, आफ्टर लोड भी कम होगा, सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम भी थोड़ा हल्का ठंडा हो जाएगा, रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम भी, ये सारे थोड़े ठंडे ठंडे हो जाएंगे, ठीक है जी। फिर एट्रियल नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड और ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि जब एट्रिया बहुत स्ट्रेच होते हैं तो एट्रियम से रिलीज होता है एट्रियल एट्रियल नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड ताकि सोडियम निकाला जाए और ब्लड वॉल्यूम कम हो, और ब्रेन से रिलीज होता है ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड, इसका भी काम ये है कि सोडियम निकाल के ब्लड वॉल्यूम को थोड़ा कम किया जाए ताकि हार्ट इतना स्ट्रेच ना हो। अलबत्ता वो कहते हैं कि ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड, अगर हमें देख रहा हो ना कि heart failure किस हद तक खतरनाक हो चुका है तो हम ब्लड में ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड के लेवल्स देखते हैं, हमें आइडिया होता है। अगर ज़्यादा होगा ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड हम कहेंगे यार बहुत ही सूरत हाल संगीन है। ओके ओके बात। <clears throat> अच्छा अब एक और बात देखो जी, ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड को ब्रेक करता है नेप्रिलाइसिन।
ओके हो गया। ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड क्या कर रहा है? ब्लड वॉल्यूम को कम कर रहा है। इसका मतलब है जब ब्लड वॉल्यूम कम होगा तो वो जो हार्ट के साथ ज़बरदस्ती होती है वो नहीं की जाएगी। तो ये तो बात समझ में आ गई। अब ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड की ही तरह का एक और ड्रग है नेसेरेटाइड। सही होगी बात। तो ज़ाहिर बात है नेसेरेटाइड भी हम हार्ट फेलियर में दे सकते हैं। नेसेरेटाइड भी आपके उसको कम करेगा, वेजोडाइलेशन वगैरह को, आ, हाँ वेजोडाइलेशन सॉरी वेजोडाइलेशन कॉज करेगा और वो जो आपने बहुत ज़्यादा ब्लड वॉल्यूम किया हुआ था उस ब्लड वॉल्यूम वाले काम को कम करेगा, थोड़ा सा नॉर्मलाइज करेगा। ओके ओके बात। एक और ड्रग होता है जो कि इस नेप्रीलाइसिन को इनहिबिट करता है। जब नेप्रीलाइसिन इनहिबिट होगा तो ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड की ब्रेकडाउन नहीं होगी और ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड बढ़ जाएगा। और इस ड्रग का नाम है सेकुबिट्रिल। क्या नाम है जी? सेकुबिट्रिल। तो नेसरिटाइड जो है वो ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड की तरह का होता है, इसलिए वो अच्छा काम करता है। और सेक्यूबिट्रिल जो होता है वो ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड को टूटने नहीं देता नेप्रिलाइसिन से, इसलिए अच्छा काम करता है। सेकुबिट्रिल के साथ कॉम्बिनेशन में हम अक्सर एक ड्रग देते हैं वेलसार्टन। ये वेलसार्टन याद है क्या है? ये है A R B, angiotensin receptor blocker. वहाँ पे लो सार्टन वेलसार्टन पढ़े थे हमने, ठीक है जी। तो एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर के साथ मिला के सेकोबिट्रिल को देते हैं। ये कॉम्बिनेशन थेरेपी बड़ी अच्छी मानी जाती है, बस ये बात में रख लो। इसमें सेकोबिट्रिल आपके पास ब्रेन नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड के ब्रेकडाउन को रोकता है और वलसार्टन जो है वो एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर को, एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर है। सही होगी बात। दोनों ही वेजोडाइलेशन करवाएंगे। जाहिर बात है जब एंजियोटेंसिन नहीं बन पाएगी तो भी आपको पता है वेजोडाइलेशन होगी। बारह बड़े ज़बरदस्त काम हो गए आपके पास यहाँ पे। क्रोनिक फेलियर अगर हो तो उसमें भी हम कई दफ़ा कुछ वेजोडाइलेटर्स देते हैं, जैसा कि यहाँ पर उन्होंने बताया हाइड्रालाजीन और आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्रेट। वो ये याद रखो, ये डाइनाइट्रेट जो है ये भी नाइट्रेट ही है एक, जिस तरह नाइट्रोग्लिसरीन नाइट्रेट था ये भी नाइट्रेट है, ठीक है। और हाइड्रालाजीन ये भी हम पढ़ चुके हुए हैं। तो यार एक तो हर चीज़ हमने कहीं ना कहीं पढ़ी हुई है ज़रूर। अभी दिखाता हूँ आपको हाइड्रालाजीन। ये देखो चैप्टर नंबर इलेवन में ये हाइड्रालाजीन, ठीक है। ये भी हमने कहा था कि निट्रिक ऑक्साइड का रिलीज़ करवा रही थी और वेजोडाइलेशन कॉज करवाती थी, लूपस एरिथेमेटोसस जिसकी जो थी वो एक एडवर्स इफेक्ट था, ठीक है। तो हाइड्रालाजीन यहाँ पे हम यूज़ करेंगे। हाइड्रालाजीन आइसोसॉर्बाइड का जो कॉम्बिनेशन है वो अच्छा पता क्यों है, क्रोनिक हार्ट फेलियर में यूज़ कर रहे हैं तो ये बात में रख लो ना आप। और यार इसमें ना एक सीक्रेट बात है, जो नाइट्रेट होते हैं ना ये ख़ास तौर पे वीनो डायलेशन करवाते हैं, वेन्स को डायलेट करते हैं। तो यानी कि ये ख़ास तौर पे प्री लोड कम करने में रोल प्ले करेंगे, प्री लोड कम करने में रोल प्ले करेंगे। और ये जो आपके पास हाइड्रालाजीन है ये ख़ास तौर पे आर्टरियोल्स पे काम करता है, तो हाइड्रालाजीन आफ्टर लोड कम करने पे काम करता है। तो ये इनका कॉम्बिनेशन जो है वो बड़ा ज़बरदस्त है। ओके ओके बात। Calcium channel blockers heart failure में नहीं देते, क्योंकि कैल्शियम चैनल में याद है ना आपको वो जो दिल्टियाज़ेम वाला था, वो दिल्टियाज़ेम वेरापामिल वो जो है ना वो काम अच्छे नहीं करते यार। आप सबसे कैल्शियम को अंदर ज़्यादा करना चाह रहे हो। डाइजॉक्सिन भी दिए कैल्शियम को अंदर ज़्यादा करने के लिए, साइक्लिक एएमपी बढ़ाइए कैल्शियम को अंदर ज़्यादा करने के लिए। अगर कैल्शियम ब्लॉक कर दे दिए तो वो तो कैल्शियम की एंट्री होने नहीं देंगे, वो तो हार्ट को मजीद सुस्त करेंगे। तो तौबा भाई, कैल्शियम चैनल ब्लॉक करना देना हार्ट फेलियर में, खुदा का वास्ता है। ओके ओके बात तो यहाँ तक हमारे पास pharmacology चीज़ें जो थी वो कंप्लीट होती हैं। वेजोडाइलेटर्स में क्या क्या पढ़े हमने? Nitroprusside, nitroglycerin, brain natriuretic peptide, atrial natriuretic peptide, drug के नाम लो तो नेसिरिटाइड, सैकुबिट्रिल, वेलसार्टन। ओके ओके बात। और फिर आखिर में हाइड्रालाजीन और आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्रेट, ये हमने वेजोडाइलेटर्स में ड्रग के नाम पढ़े हैं। और नॉन फार्माकोलॉजिक थेरेपी में इस पर सर्जरीज वगैरह आती हैं। पहली तो बात यह हम कोशिश करते हैं कि हार्ट का जो एरिया डेड है उसको हम रिमूव करने की कोशिश करें। उसके अलावा हम आर्टिफिशियल पेस मेकर्स के थ्रू कोशिश करते हैं कि एरिथमिया को ख़त्म किया जाए। उसके अलावा एओर्टा के अंदर हम इंट्रा एओर्टिक पंप्स को फिक्स कर देते हैं, इस तरह कोशिश करते हैं काम किया जाए। उसके अलावा अगर एक ब्लड वेसल ब्लॉक हुई है तो हम कोशिश करते हैं यहाँ से रीवैस्कुलराइजेशन की जाए, एक और ब्लड वेसल बना दी जाए जो कि काम को चल चला दे, बाईपास सर्जरी वगैरह होती है। उसके अलावा पूरा दिल निकाल के नया दिल डाल दिया जाता है। यार अब देखो ना, जज्बात बदल जाएंगे, एहसास बदल जाएंगे। Anyways transplantation of the heart भी कर दी जाती है। Thank you very much. अगर वीडियो से आपका फायदा हुआ, वीडियो आपको अच्छी लगी, शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।